बिदान सवाद चुनाग जिए जो नजदीक आ रहे हैं तियों तो राजनिती सरगर्मिया की अगर हम बात करें तो जम्मू कश्मीर के अंदर लगातार राजनिती सरगर्मिया इस समय तेजी पर हैं और जो भी प्रतेक राजनिता जितने भी राजनिती दल हैं उनके जितने भ बढ़ी में भाती जन्ता पार्टी के पुछरे पृट्धिर्स महामंतरी M.L.C.. बुपता ही तर आए पहाडई कउन्वेंशन के माधिय मंज़े एक जंद्च सभ़ा हुई और पहाड़ी तमाम पार्टियों के ईराहिन नेता इस पहाड़ी मंज़े नेता इक बाइक पंच पुछ मैं भी होई सुरन कोट मैं भी होई काला कोट मैं भी होई अच सुनदरबनी में होई है इसका कुई विश Groß कारण नहीं था यहीं था कि मानिय प्रदानवंदरी नि रिन भाई मोदी जी ने लाल किले से बॉला था कि मुझे पहाड़ी बैन और भाई की चिंता है हम उनकी चिंता दूर करेंगे और जब इस बार पांच गास बीसो निस के बार पहली बार मानी अमी शाजी जम्मो में आए उन्होंने दुरहया और कहा कि मेरे सामने जो पहाडी ट्राइब के लोग जो है बैठे हुए छे बार बात की फिर उसके बार उन्होंने ये भी कहा कि अगला चीम मिनिस्टर पहाडी होगा ये बड़ी बात थी और इस बात से जो हमारे पहाडी ट्राइब के लोगां खिते के लोगां उनके अंदर एक बड़ा उत्सा आया है और हमें लगता है कि आने वाले दिनों के अंदर पहाडी ट्राइब के लोगों के साथ इंसाफ और आप जिकीन मानिए निशारा सुन्दर बनी और काला कोट के बच्चों को सबसे ज़्यादा फाइदा होने वाला है क्योंकि जब अभी अचार परसेंट रिजर्वेशन के बाद आप देखिए जितनी भी नोक्री निकली है तो भी जो जब जमो कश्मीर के इतिहास की अगर हम बात करें तो जब जब विदान सवाद चुनाव नजदीगा आते हैं तब ही पहाड़ी उकी याद परते ही सरकार को आती है आप ने बिल्कुल ठीक का कि जितनी पुलिटिकल पार्टीज रही उन्होंने इसको चुनावी जमला बना के रखा उनके लेसलेटर ने कभी सरकार बनाने के बाद इसकी तरफ देखा तक नहीं है लेकिन जब हमारी सरकार थी बतोर MLC आप रिकार निकाले हर सेशन में हम मैंने वाकोड भी किया पहाड़ी को लेकर वाकोड भी किया और उसके साथ-साथ ये एक जमला अब चुनाव जो है चुनावों के पास नहीं उठा है आप ये देखिए कि मानिय परदान मंतर जी ने लाल किले से दो साल पहले ये बोला था कि मुझे पहाड़ी बेहनों और बाईयों की चिंता है इसलिए ये पहाड़ी जमला नहीं है पहाड़ी के साथ जो एक बड़ा सहदा जो उसका नुक्सान किया गया और उनके साथ बेद्बाव किया गया आपने बड़ी बड़े आश्वासन मंच से जनता को दिये राज़ोरी पुंच की जनता के नाम पैगाम दिया क्या आपको लगता है कि चुनावू से पहले जनता को ये तोफा मिलेगा मुझे तो लगता है क्योंकि देना के अंदर सरकार ने है मानी परदानमंतरी जिने मानी अमिशाजी ने देना है लेकिन जिस डंक से इस बार रैली के अंदर उन्होंने सुम्बोंदन में छे बार पहाड़ी ट्राइब के लोगों को नाम लिया और कहा कि अगला चीव मिनिस्टर जो है वो पहाड़ी होगा ये बड़ी बात थी और जहां से लगता है अगर आपकी सरकार ये जो स्टेटस है पहाड़ी स्टेटस राजोरी पुंच की जनता को देती है तो आपको क्या लगता है कि ये जो राजोरी पुंच की जितने भी तमाम विदान सवा के जो सीट है वहां से आपको क्या इस स्टेटस का जो आप स्टेटस जनता को तोफ़े के रूप में देंगे क्या आपको ये बोर्ड वेंक के रूप में पापी साब के पास आएगा आप देखिए मैं इसके उपर एक बात आपको बताता हूँ मानी अमिशा जी दे ले आए हमारा पहाड़ी ट्राइब का एक डेलिगेशन मिला उस डेलिगेशन को कुरेशी साब जो है उन्होंने बाचीत की अमिशा जी से जैसे ही उन्होंने रिप्रेजेंटेशन रखी अपनी तो उन्होंने कहा कि मुझे याद है मुझे आप अपना व सीटें देनी हैं वोट देना ये आपका काम है इसलिए हम कोई खाली पुलिटिकल माइलेज के लिए ये काम नहीं कर रहे हैं पहाडियों के साथ बेद बाब हुआ है ये बात समझकार हमारे परधान मंतरी जी और रामिशाद जी जो है वो इसके उपर काम कर रहे हैं अब देखना और दिल्चस विए होगा कि क्या अगर भाती जनता पाटी की जो केंदर सरकार है मानिए ग्रह मंतरी जी और प्रधान मंतरी जी अगर स्टी स्टेटस राजोरी पुंच की पहाड़ी दोनु जीरों को अगर देते हैं तो क्या ये बोर्ड मेंक में परिवत्यत अब भी फिलाल आप जूने रहें बाव एस्पिस आप वीडियो जली सची रहने के साथ बाव एस्पिस के लिए मैं राज इंतर हुआ है